चीन के तनातनी के बीच अमेरिका ने अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिए हैं। 5 साल बाद यूएस साउथ कोरिया की सबसे बड़ी ड्रिल होगी। उत्तरी चीन के पास दोनों सेनाओं का युद्धाभ्यास, 10,000 से ज्यादा जवान ले रहे हैं वॉर ड्रिल में हिस्सा।
अमेरिका संसद की स्पीकर Nancy Pelosi के ताइवान दौरे के बाद अमेरिका और चीन के बीच तनातनी इस कदर बढ़ती जा रही है कि दोनों देश आर पार के मूड में आ गए हैं। चीन से जारी भयंकर तनातनी के बीच अमेरिका ने अपने तेवर दिखाए हैं। 5 साल बाद अमेरिका और साउथ कोरिया ने सबसे बड़ी वॉर ड्रिल की है। उत्तरी चीन के पास दोनों देशों की सेनाओं ने युद्ध अभ्यास किया। इस ड्रिल में अमेरिका और साउथ कोरिया के 10,000 से ज्यादा जवान हिस्सा ले रहे हैं। उत्तरी चीन के पास हो रही इस वॉर ड्रिल से चीन का भड़कना तय है। जाहिर है कि चीन भी अमेरिका को जवाब देने के लिए कोई बड़ा कदम जरूर उठाएगा। इस वॉर ड्रिल के जरिए अमेरिका चीन और रूस को सीधा मैसेज देना चाहता है। वहीं ये ड्रिल नॉर्थ कोरिया को भी सीधा संदेश है कि साउथ कोरिया को आंख ना दिखाए। अमेरिका और साउथ कोरिया की इस ड्रिल में एयरक्राफ्ट, वॉरशिप और घातक टैंक्स शामिल हैं। जमीन से लेकर हवा और समुद्र तक वॉर प्रैक्टिस चल रही है। 22 अगस्त से शुरू हुआ ये युद्धाभ्यास 1 सितंबर तक चलेगा। इससे पहले अमेरिका और साउथ कोरिया ने 2017 में सबसे बड़ी वॉर ड्रिल की थी। दोनों देश उल्ची फ्रीडम शील्ड नाम से ये वॉर एक्सरसाइज कर रहे हैं।